tunisha sharma suicide case में sheezan khan को 14 दिनों के लिए जुडिशियल कस्टडी में भेज दिया गया है, जिसको लेकर अब एक्टर की बहन फलक नाज का गुस्सा फूटा है। फलक ने अपने इंस्टा अकाउंट पर लंबा चौड़ा पोस्ट किया है, जिसके जरिए उन्होंने ट्रोल्स को फटकार लगाई है। फलक नाज ने कहा है, ये देखकर दिल टूट जाता है कि किस तरह हमारी खामोशी को हमारी कमजोरी समझ लिया गया है। शायद इसी को ही घोर कलयुग कहा जाता है। कहाँ गए वो मीडिया पोर्टल जो रिसर्च करने के बाद चीज़ें लिखते हैं, कहाँ गया लोगों का कॉमन सेंस। इसके आगे उन्होंने लिखा, शीज़ान को नीचा दिखाने वाले लोग पहले खुद से पूछे कि क्या आप स्थिति के आधार पर सवाल कर रहे हैं या फिर धर्म से नफरत के आधार पर, या फिर आप पिछले घटनाओं से प्रभावित होकर बात कर रहे हैं। केवल इतना ही नहीं, अपने पोस्ट में फलक नाज ने मीडिया पर भी जमकर गुस्सा उतारा और तुनिशा को लेकर भी कहा, गॉड ब्लेस तुनिशा, उम्मीद है कि अब वो अच्छी जगह पर होगी। फलक की इस लास्ट लाइन को लेकर लोग उन्हें जमकर ट्रोल कर रहे हैं और अपना गुस्सा निकाल रहे हैं। एक कम उम्र की लड़की सुसाइड करने के बाद कैसे अच्छी जगह पर रह सकती है, इसका सवाल बार बार पूछा जा रहा है फलक नाज से। हाल ही में शीज़ान के वकील ने कहा कि tunisha sharma सुसाइड केस में शीज़ान का परिवार सोमवार सुबह 11 बजे प्रेस कॉन्फ्रेंस कर एक्टर की गुनाहों का सबूत देंगे। वैसे फलक के स्टेटमेंट पर आपका क्या राय है, हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं।